कि अपने सहाबा के दर्मियान तश्रीफ फर्मा थे और उनसे बाते कर रहे थे किया बताया था मैंने आपको कि अधर मुहम्मा सल्लाहु अल्युज़ आफ्री नभी है वो अपने सहाबा कराम के साथ यानि अपने दोस्तों के साथ अपने साथियों के साथ बैठे हुए थे तश्रीफ फर्मा थे उनसे बाते कर रहे थे तो आप अल्युज़ वाले वाले सल्लम ने फर्मिया एक आदमी पढ़ाय था न मैंने कर लाप लोग को एक बर फिर से रिप्रीट कर रही हूं मैं एक आदमी सफर कर रहा था यानि एक आदमी कहीं जा रहा था एक रहा था रास्ते में उसे बहुत प्यास लगी थी फिर उसे नज़र आया थी कुपी किताब में देखें, आपको एक कुवा दिखाई दे रहा होगा, ये कुवा होता है, किसी-किसी ने देखा होगा ये कुवा और किसी-किसी ने नहीं देखा होगा, और जुनों ने नहीं देखा, वो आगे अपनी आने वाली जिन्दगी में कभी ना कभी देख लेंगे तो दास्ते में उसे सब प्यास लगी थी, उसको एक कुवा नदर आया, उसने उस कुवे में उतर कर पानी प्या, वो उसने क्या क्या उसको उतरा और उसने पानी प्या, जब वो बहर आया, तो उसने देखा कि एक कुट्टा जो है प्यास की शिदत से, यानि एक कुट्टा थ तो उसकी शिद्दत से बेताव हो गया था और मत्ती चाट रहा था तो शक्स ने सोचा कि ये भी मेरी तरहा प्यासा है फिर वो शक्स जो था शक्स कौन हो था आदमी वो आदमी जो है उसने सोचा कि ये भी मेरी तरहा प्यासा है क्योंकि उस आदमी को भी प्यास लगी थी तो तो आदमी जो है कुवे में उतरा और चमडे के मोजे में पानी भर कर लाया देखो हम जो मोजे पहनते है ना या दस्ताने पहनते हैं अगर वो उनके बने में होते हैं अगर उसके पानी भरेंगे ना तो नहीं भरेगा तो आदमी जो है कुवे में उतरा और चमडे के मोजे मे वो पानी भर कर लाया और कुट्टे को किलाया कुट्टे ने क्या क्या पानी पी लिया और अपनी प्यास बुझाई फिर जब कुट्टे की प्यास बुझ गई जब कुट्टे की प्यास बुझ गई तो फिर उस आदमी ने क्या क्या अगर कोई भी काम हमसे अच्छा हो जाता है तो हमें क्या करना चाहिए Allah Ta'ala का शुकर अदा करना चाहिए कि Allah Ta'ala ने हमें तौफीक दी कि हम अच्छा काम करें किसी की मदद करें Allah Paak ने हमें गाबिल बनाया है कि हम दूसरों की मदद कर सकें ठीक है तो उस आदमी ने जो है Allah Ta'ala का शुकर अदा किया और अपने सफर पर रवाना हो गया यानि वो आदमी अपने सफर पर दुबारा चला गया Allah Ta'ala ने उसके गुना माफ कर दिये सुभान अल्ला Allah Ta'ala ने उसके गुना माफ कर दिये अच्छा बच्चों आपको पता है जब हम कोई अच्छी बात सुनते हैं अच्छी बात सुनने को मिलती है अच्छी बात सुनने को मिलती है तो हमें सुभान अल्ला कहना चाहिए अच्छी बात सुनने को मिलती है किताब में हैं वो थो तो हमें क्या कहना चाहिए ? कॉन बताएगा ? माशा अल्लाः ! कॉछ बताएगा ? माशा अल्लाः ! माशा अल्लाः ! मेरी गुड़ु मरमान ! राभिया बिटा आप लेट आये हैं तो कोई मस्ला नहीं है मैने इमला करवाय था जिखाने किताब में है वह ुद्रा और छंब्रे के मोजे में पानी भर्कर लाया और कुट्रे को पिलाया और अपनी प्यास वुड़्धाइ निध्री दृभ sorry यह हमला है कवडगे आखरी वाले पेच पर आपको प्रफिपला पारण के आपके अप्र अबडिय के आपके यहां तक तो कल पढ़ लिया था, मैंने एक बार फिर से इस लिए पढ़ा था कि हमारा दुबारा रिव्यू हो जाए अब हम पढ़ते हैं आगे किताब तमाम बच्टों के पास खुली है सहाब ने सवाल किया अच्छा बच्चों मुझे यह बताएं किस से पूछों किस से पूछों मैं आज पूछों, आज मैं किस से पूछों सहर फात्मा सहर फात्मा आप मुझे यह बताएं सहर फात्मा मुझे आप यह बताएं कि सहाबा किस से कहते हैं सहर फात्मा अच्छा बचाएं आप बताएं साहाबा किसे कहते हैं? Allah जो घंदे कल बताया था थोड़ी दर पहले भी बताया था मैने किती की पूरी पाथा अब उसके से सुना नहीं और बुझ गए चले उमा लिम्रान उमा लिम्रान आप बताईए साहाबा किसे कहते हैं के लिग था डिए पुष एंदर अब ने का लुभ एंदर्ण ने का ल्ग फोल दोर्स आप दोर्स खेली कि पार्ला कर लयां गए ज़र बाला पूल लिए अप्या क्यरियों का अपे इस जब मुटे बचाने या झाले हो अर पौर बटाएगा साहबा ते कर दें दो का ने किसी के मलत करने को अजुरू पास के दोस्त को अजुरू पास के दोस्त को अभी फिर बता दे हमारे त्यारे नबी जहाभा ने स्वाल किया सहाबा ने सवाल किया सवाब मिलेगा। हाँओ किया थिंद्धिन सवाब ने फर्माया थिंद्धिन दुट है सब्सक्राइब से जिसंद्धिन और यिद्धिन मैं ने फर्माया और्लीय सम्झाव कर्मार ओस्झा ऐक ओूवरत बिली को बान्दे रखती थी जो थी वह क्या है तक झाल कर रखती थी का अ EL भाद कर रखती थी בא कर दो आप लोग देखिए जोगम है ठाल कि भीका भाणने की चीज़ है? पाल की भाणने की चीज़ है? भाण कर रखते की? भाण कर तो रखती थी. लेकिन भाणना थो नहीं चाहिए. फुद्ट जल्ली जान्वर ना. उसको तो हमें जंगल में छोड़ि ले चाहिए. कि या मनलब शहरों में भी घूमती हैं बिलियां, तो बिली को वो बान कर रखती थी, ना उसे खुद खिलाती थी, यानि कि वो बिली को खाना भी नहीं देती थी, और ना उसे खुला छोड़ती थी, और ना खुला छोड़ती थी. टीचर, प्रतीज में लेडिंग और डिटीचे कर आदिए। यह रीडिंग है डिक्तेशन हो चुका डिक्तेशन हो चुका? एडेशन हो चुका है अब भी आपको अब आपको डिक्तेशन बता देती हूं वो है न, वह कुवे में उत्राव चम्रे के मोजे में पानी भरकर लाया और कुट्टे को पिलाया कुट्टे ने पानी प्याँ प्यास भुझाई बस इतना ही म्ला हुआ है कोपी के आख्री सफे पर ले लीजेगा, ठीके? बस यही? प्यास बुजाई तक थोड़ा साइं लिया है ताके बच्चों की हवाइच बने ठीक है ओरत जो थी वह बिली को बांदे रखती थी ना उसे खिलाती है हम जो है बिलियों को या जानवरों को अगर रखते हैं अपने पास तो हम उन्हें खाना भी खिलाते हैं हम उन्हें पानी भी पिलाते हैं यानि उनका ख्याल लगते हैं ना बच्चों तो ओरत जो थी ना उसे खुद भी खाना नहीं खिलाती थी और उसको खुला भी नहीं छोड़ती थी अगर वो बिली को खुँदा चोड़ती तो बिली जहा कर अपना खाना खुद घून लेती तो ना अउरत उसे खाना के लाती थी जो बिली जो है न खुद घून कर कुछ खा ले दोजक में गई, ठीक है कि एक उठनी खुल दी और उसको छोड़ दिया आप सल्दा हुले वाले सल्दम ने क्या किया बच्चों आप सल्दा हुले वाले सल्दम ने क्या किया या रसी खोल दिया और उसको छोड दिया फिर आप सल्दा हुले वाले सल्दम ने लोगों को नसीहत की कि जानवरों के साथ कैसा सुलुक करें अच्छा सुलुक करें तो यह चप्तर आगया अब दोफिए जो आप लोग रहेंगे पता है आप लोग जो आना शाम के ताइम पर या दुपहर के ताइम पर जब आपको टायम मिलता है ना आप लोग क्ताब कर लोगों अच्छे से पढ़ियेगा अप लोगों से सवाल जवाब करूंगी क्या करूं कितब का सafhा पलती है मुष्च्छे कितब का सafhा पलती है आपका सफा प्रप्धी है समाम प्रप्थे पुरह भाई यह दो कि लिखाई ने रा अवन को दिखाई दे हैं एस पत्छों। कि वेनो सिट्केंगे यहिभा ने लगात। इसके बाद लिखाई करने के बाद हमने क्या किया था? नए अल्फाज लिखे थे ना? जी अब हम लिखेंगे अल्फाज माईने हाँ, अब अल्फाज माईने लिखेंगे ठीक है अब तमाम बच्चे मुझे बताएं कि कुवां, कुवां दिखाई दे रहे हैं, सबको अलफाज दिखावाएं, कुवां कुवां के माईने क्या है? जमीन में पानी के लिए खोदा हुआ गहरा गढ़ा मिस ये, ये कॉपी में लिखे, मिस ये कॉपी में लिखे जी बेटा, ये कॉपी में लिखेंगे हैं नहीं बेटा, आप बात सुले मेरी हमने सबसे पहले टाइटल पेज बनाया था इसके बाद हमने लिखाई की थी इसके बाद हमने नए अलफाज लिखे थे नए अलफाज लिखने के बाद हम क्या करेंगे? मा कब्लाननी वाई निखेंगी ना कॉपी में भेँ ने नये अउस अपले का है समय शुद्वाय था इस उस चुडब आ तो लिखा आ कि लिखनी थी उस पर तो पिटा लिखाई पर नी करनी थी आपको और कल मैंने आपको डाइरी भी दी थी, इसका मंदब आपने डाइरी नहीं की अब तक बुरी बात है अब वक्त पे कर लीजेगा, ठिक्के चले, अब हम पढ़ते हैं कुवां क्या लिखावा है पहला अलफाज? कुवां कुवां पेला ल्फाज क्या लिखावा है? कुवां क्या लाइन कीचे? में प्राइनगी चले, छेजने जाए में लिखने? जमीन में पानी के लिए खोदा हुआ जमीन में पानी के लिए खोदा हुआ गेहरा गढ़ा कास के माईने क्या है जमीन में पानी के लिए खोदा हुआ केहरा गढ़ा जमीन में पानी के लिए खोदा हुआ केहरा गढ़ा जमीन में पानी के लिए खोदा हुआ केहरा गढ़ा जमीन में पानी के लिए खोदा हुआ केहरा गढ़ा जमीन में जमीन में पानी के लिए खोदा हुआ गहरा गढ़ा अचा गढ़ा क्या होता है एक खड़ा होता है ना खड़ा गढ़ा हम गहरा करके खोद देंगे और इसमें पानी जमा करेंगे तो वह क्या कहलाएगा खुआ पानी होता है पीने के लिए गाव दे हातों में तो पीने के लिए पानी कुवे से ही भरा जाता है इसके बाद नमबर दो है शिद्दत आप लोग समझ लीजिए इसके बाद घ शिदत किसी भी चीज की जयाती हो जाती ना बहुत ज्यादा जानी अगर हमें कहीं लिए लगती है तो अगर हलकी पुलकी लगती है तो हलका पुलका से दर्द होता है और ज्यादा दर्द होता है तो हम ज्यादा होता है बहुत ज्यादा दर्द होता है बहुत ज्यादा दर कि इसके बाद है बेताब इसके बाद क्या है बेताब इसके बाद क्या है बेताब इसके बाद क्या है बेताब बेताब के माइन है बेचेन, बेकराल बेताब की क्या माइन है बेचेन, इसके बाद आजाएं इसके बाद देखें सुलूक क्या लिखावा है? सुलूक सुलूक के क्या माईने है? सुलूक के क्या माईने है? सुलूक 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 के माईने है बरताओ किसी से पेश आने का तरीका अगर हमारा अच्छा सुलूक होगा तो हम अच्छा सुलूक लिखेंगे बुरा सुलूग होगा तो बुरा सुलूग यानि बढ़ताओ, रवया तो सुलूग के माहिने क्या है? बढ़ताओ, किसी से पेश आने का तरीका इसके बाद है सवाल इसके बाद क्या लिखावा है? सवाब क्या लिखावा है? सवाब सवाब को मठला है ने काम का बदला जो अल्लह की तरफ से मिले इसके बार है आखरी हमारा अल्फास का माइने नसीहत नसीहत की क्या माइने है भलाई की बात भलाई की बाद फिक्यै? ये तमाम बच्चों को मुकमल कर लेने हैं कॉपी में कॉपी में अल्फाज मेंने मुकमल कर लेज़ेगा कॉपी में पुवा पानी में जमीन में पानी के लिए खोड़ा वा गहरा कर डा शिद्दत का मतलब है सक्ती, तकलीव, ज्याती, बेताप का मतलब है बेचेन, बेकरार, सुलूप का मतलब है बढ़ता हो, किसी से पेश आने का तरीका, सवाब का मतलब है नेक काम का बदला, जो अल्ला की तरफ से मिले, नसीहत का क्या मतलब है, भलाई की बात, भलाई की बात खेके बड़ता, अब देखे किस्क्रीन शेयर कर लिए यह आप लोग खार पर कर लीजएगा, अगर नहीं तो हम गल-क्लास्ट में कर लेंगे, किसी को कोई मसला हो तो पूछ लीजेगा यह लेकिन किताब में ही करना है काम, इसको कॉपी में नहीं करना, ठीक है? आदमी को अलफाज माइने के नीचे ही रेखे लिखावा है, तो उस जवाब के दाएरे को पैंसे से भरिये और खाली जगा पूर करें, आदमी को सफर के दौरान डैश नजर आया, तहलवान, कुवा, बुजूर्ग या शायद, कुवा, बुजूर्ग या शायद, कुवा, व जवाब देने, आपका नाम बताएए, नाम के साथ बताएए, जी, विट्टा, आपने अंसर भी आपका नाम बताएए,